Be, being, been, इन तीनों में जो कंफ्यूजन होती है, इस वीडियो में आपकी वो कंफ्यूजन छू मंतर होने वाली है, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। Hi there, my name is Kanchan and you are watching me on English Connection. मैं मेरे दोस्त के साथ पार्टी में जाऊंगी। I will go to the party with my friend. और इसी बात को अगर इस तरीके से बोले कि मेरा दोस्त मुझे पार्टी में ले जाएगा, तो क्या बोलेंगे? My friend will take me to the party. अब यहाँ पे आप ध्यान दीजिए कि मैंने अपने दोस्त का जिक्र किया, यानी कि क्रिया किसके द्वारा की जा रही है इसका जिक्र हुआ। अगर सिर्फ मैं इतना बोलूं कि मुझे पार्टी में ले जाया जाएगा, तो यहाँ पे ये जिक्र नहीं हुआ कि कौन लेकर जाएगा, बस ये जिक्र हुआ कि मुझे ले जाया जाएगा। तो जोर किस पे दे रहे हैं? क्रिया पे, कौन कर रहा है इस पे नहीं दे रहे हैं। तो यहाँ पे हम यूज करेंगे Be का, और मैं बोलूंगी I will be taken to the party, I will be taken to the party. तो इस तरीके से Be का यूज होता है। तो जब जोर क्रिया पर दिया जाए, यानी कि कुल मिलाकर ये बताया जाए कि क्या किया जाएगा, वहां पर हम Be का यूज करते हैं। जहां पे कर्ता के बारे में जिक्र हो कि कौन करेगा, वहां हम नॉर्मल सेंटेंस यूज करते हैं। जैसे कि अगर ये बोलना है कि हम नाचेंगे, तो पार्टी में जाएंगे, हम नाचेंगे, तो हम क्या बोलेंगे? We will dance. और अगर ये बोले नाच होगा, मजे करेंगे, तो यहाँ पे कोई करता नहीं समझ में आ रहा है, मे बी हम ही डांस करें, मे बी कोई और डांस करे। तो यहाँ पे कैसे सेंटेंस बनेगा? यहाँ हम Be का यूज करेंगे और ये बोलने के लिए कि हम नाचेंगे हम बोलते हैं we will dance. लेकिन ये बोलने के लिए कि नाच होगा क्या बोलेंगे? The dance will be performed. ठीक है, तो ध्यान ये दीजिएगा कि Be के बाद हम वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज कर रहे हैं। तो ये सेंटेंसेस पैसिव में बनते जा रहे हैं जिसमें कि क्रिया का जिक्र हो रहा है, पूरा जोर क्रिया पर दिया जा रहा है। और अगर ये बोलना है कि हम मजे करेंगे तो क्या बोलेंगे नॉर्मल सेंटेंस में? We will have fun. लेकिन अगर ये बोलना है कि मजे आएंगे या फिर मजा आएगा तो क्या बोलेंगे? It will be fun. ठीक है, तो इस तरीके से आपने Be का यूज किया। अगर ये बोलना है कि पुलिस अपराधी को पकड़ लेगी तो आप क्या बोलेंगे? The police will catch the criminal. लेकिन ये अगर बोलना है कि अपराधी पकड़ा जाएगा तो कैसे बनाएंगे? हम Be का यूज करेंगे और क्या बोलेंगे? The criminal will be caught. तो Be के बाद कॉट, कैच की third form, catch, caught, caught. तो अब आप समझ गए कि नॉर्मल सेंटेंस यानी कि एक्टिव सेंटेंसेस और पैसिव में क्या फ़र्क है। ऐसे सेंटेंसेस के लिए हम पैसिव बनाने के लिए Be का यूज़ करते हैं। कुछ और सेंटेंसेस से प्रैक्टिस कर लेते हैं।
हमें भेजा जाएगा, we will be sent. यहाँ पे ये जिक्र नहीं है कि कौन भेजेगा, सिर्फ और सिर्फ ये कह रहे हैं हमें भेजा जाएगा, we will be sent. Rohan को पीटा जाएगा, Rohan will be beaten. कौन पीटेगा इसका जिक्र नहीं है, Rohan will be beaten. Network फिर से शुरू होगा, the network will be restarted. तो ये हो गए Be के यूज पैसिव में किस तरीके से यूज करना। और ऐसे सेंटेंसेस आपको बहुत सारे बोलने पड़ते हैं जहां आप कर्ता का जिक्र नहीं करते, सिर्फ और सिर्फ क्रिया की बात करते हैं। ठीक है, तो अब हम आगे बढ़ते हैं और सीखते हैं Being के बारे में। तो गाइस Being Be की कंटिन्यूअस फॉर्म है। कंटिन्यूअस फॉर्म यानी कि जो काम हो रहा है या हो रहा था उसके लिए हम Being का यूज करेंगे। और एक बात आपको बता दूं कि यहाँ हम is, am, are, was, were इनके बाद Being का यूज करते हैं। जैसे कि जो मैंने आपको पिछले सेंटेंसेस दिए उसी में समझाती हूँ ताकि आप अच्छे तरीके से समझ पाएँ। तो जैसा कि मैंने आपसे बोला था कि मुझे पार्टी में ले जाया जाएगा, तो अगर मैं ये बोलती हूँ कि मुझे पार्टी में ले जाया जा रहा है तो मैं बोलूँगी I am being taken to the party. मुझे पार्टी में ले जाया जा रहा था, I was being taken to the party. तो इस तरीके से हम is, am, are, was, were के बाद Being का यूज करते हैं और Being के बाद थर्ड फॉर्म ही आती है। तो ये भी पैसिव ही सेंटेंस है। उन्हें अस्पताल ले जाया जा रहा था, they were being taken to the hospital. उन्हें अस्पताल ले जाया जा रहा है, they are being taken to the hospital. Guys मैं आपको ये बता दूं कि इसका कितना ज़्यादा यूज़ होता है और Being आपके लिए कितना ज़रूरी है सीखना। जैसे कि अगर आप सिंपली ये बोलना चाहते हैं कि मैं खाना खा रही हूँ तो आप बोलते हैं I am eating food या फिर I am having food. और अगर आपको ये बताना हो किसी से खाना खाया जा रहा है तो वहाँ पे कोई सब्जेक्ट नहीं है, कौन खा रहा है इससे मतलब नहीं है, तो आप क्या बोलेंगे, फूड is being eaten. आप द का भी यूज कर सकते हैं, शुरू में बोल सकते हैं the food is being eaten. तो इसके बाद Being का यूज, उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म। ठीक है, तो ये पैसिव बन गया। इसी तरीके से अगर आप कुछ और सेंटेंसेस बोलते हैं, जैसे कि सिंपल सेंटेंस में चाचा जी हमें भेज रहे थे, अंकल वॉज सेंडिंग अस। अब इसी को Being की मदद से बनाना हो और सेंटेंस होगा कि हमें भेजा जा रहा था, we were being sent. तो पास्ट की बात है, वी के साथ वर आया, फिर Being, फिर सेंड की third form sent, we were being sent. पापा रोहन को पीट रहे हैं, ये एक एक्टिव सेंटेंस है। यहाँ क्या बोलेंगे, फादर is beating Rohan.
और अगर पैसिव में बनाते हैं Being का यूज करके, सेंटेंस होगा रोहन को पीटा जा रहा है, रोहन is being beaten. चाय बनाई जा रही है। कई बार होता है कि मेहमान आपके घर आए हुए हैं और आप उनसे बोलते हैं बस चाय बन रही है या फिर चाय बनाई जा रही है। The tea is being prepared, the tea is being prepared. पटाखे बिक रहे हैं, the fire crackers are being sold. कौन बेच रहा है, कौन से दुकानदार की आप बात कर रहे हैं, इससे मतलब नहीं है। पटाखे बिक रहे हैं मार्केट में, तो इसके लिए आप बोलेंगे the fire crackers are being sold. तो ऐसे सेंटेंसेस आप बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, जैसे कि सब्जी बिक रही है, दूध बिक रहा है। तो इसी तरीके से सेंटेंसेस को बनाइए। और सब्जी बिक रही है, दूध बिक रहा है, इन दो सेंटेंसेस की ट्रांसलेशन आप कमेंट बॉक्स में करके मुझे ज़रूर बताइएगा, I will check there. कई बार आप इस तरीके से भी बोलते हैं खाना परोसा जा रहा है, तो आप क्या बोलेंगे, the meal is being served. खाना परोसा जा रहा है, कौन परोस रहा है इससे मतलब नहीं है, the food is या फिर the meal is being served. तो गाइज अब बात कर लेते हैं बीन की। बीन भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और मैं आपको बता दूं कि बीन बी की पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म है, तो ये ऑलरेडी थर्ड फॉर्म की तरह यूज होता है। और बीन को हम किसके बाद यूज करते हैं वो आप समझ लीजिए, हैव के बाद। अब हैव का मतलब सिर्फ हैव से नहीं है, हैव के बाद मतलब कि हैज के भी बाद और हैड के भी बाद, क्योंकि ये इसके फॉर्म्स हैं। तो शॉर्ट में हम बोल सकते हैं कि हैव के बाद। अब आप इसका भी स्ट्रक्चर समझ लीजिए कि हैव के बाद जब बीन यूज होगा उसके बाद भी थर्ड फॉर्म ही आएगी। तो सेंटेंसेस कुछ पहले वाले ही ले लेते हैं, जैसे कि अगर हमें बोलना है कि खाना परोसा जा चुका है, the meal has been served, तो हैज बीन सर्व्ड। अब इसी को अगर सिंपल वे में बोलते तो हम बोलते कि मम्मी ने खाना परोस दिया है, तो इसकी ट्रांसलेशन क्या होती, mother has served the meal. लेकिन यहाँ पे कहा जा रहा है कि खाना परोसा जा चुका है, किसने परोसा इससे मतलब नहीं है। तो क्या बोला हमने, the meal has been served. इसी तरीके से अगर आपको बोलना है कि खाना खाया जा चुका है, मील हैज बीन ईटन। तो इस तरीके से आपको हैज, have, had के बाद इसे यूज करना है। तो पास्ट की अगर बात करें, हैड वाला सेंटेंस ले लेते हैं। पापा ने रोहन को पीटा था, father had beaten Rohan. Rohan को पीटा गया था, किसने पीटा इससे मतलब नहीं है, रोहन को पीटा गया था, रोहन हैड बीन बीटन। तो ये चीज ध्यान रखिएगा, हैड फिर बीन फिर बीटन। आपको बोलना है हमने मजे किए थे, we had fun.
मजा आया था, it had been fun. चाचा जी ने हमें भेजा था, अंकल हैड सेंट अस। हमें भेजा गया था, we had been sent. कमरा साफ किया जा चुका है, the room has been cleaned. किसने किया इससे मतलब नहीं है, the room has been cleaned. सब्जियां लाई जा चुकी हैं, the vegetables have been brought. कौन लाया इससे मतलब नहीं है, बस सब्जियां लाई जा चुकी हैं, the vegetables have been brought. दूध दोबारा से गर्म किया जा चुका है, the milk has been reheated. Reheat का मतलब दोबारा से गर्म करना। ऑलराइट गाइस, होप कि आप अच्छी तरीके से समझ गए कि be, Being और Been का यूज हम किस तरीके से करते हैं। जब हमें ऐसी बातें बोलनी हो जिसमें हम कर्ता पर जोर नहीं देते, क्रिया पर जोर देते हैं। मेन मोटिव हमारा ये होता है कि क्रिया जो हो रही है उस पर आपका ध्यान खींचे, न कि कौन कर रहा है इस पे। तब आप इनका यूज करते हैं। और आपने सीख लिया कि Being का use कहाँ करना है, Been का कहाँ करना है, Be का कहाँ करना है। इसके अलावा इनके और भी यूसेज हैं जो आप आगे आने वाले वीडियोस में सीखते रहेंगे। तो आगे आने वाले वीडियोस मिस ना हो इसके लिए अगर आप चैनल पर नए हो, अभी तक चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब बटन पे ज़रूर क्लिक करें। उसके बाद आने वाले बेल के निशान को ज़रूर प्रेस करें और उसके बाद भी ऑल पे ज़रूर क्लिक करें। See you soon, bye bye.